आंखें बंद, मन शांत। तीन बार ओमकार चैंटिंग साथ में। आ, आ, आ। गुरु मंत्र। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरः, गुरुः साक्षात् परब्रह्म तस्मै श्री गुरवे नमः। गुरवे नमः। गुरवे नमः। दोनों हाथ अपनी आंखों पर, हाथों में अपनी आंखें खोलेंगे। सब लोगों से फिर से एक बार रिक्वेस्ट है कि आप लोग अपने अपने वीडियो ऑन कीजिए और सब लोग खुद को म्यूट रखिए। ओके, तो हम लोग हमारी आज से प्राणायाम Meditation की बैच मतलब कल से स्टार्ट होने वाली है। आज का हमारा इंट्रोडक्टरी सेशन है। तो कोर्स में हम क्या-क्या सीखने वाले हैं, क्या-क्या कंटेंट है और, और भी कुछ बहुत सारी एक्स्ट्रा चीजें हम सीखेंगे, लेकिन बेसिक आपको थोड़ा सा पता होना चाहिए कि हम लोग कोर्स में क्या-क्या सीखने वाले हैं। तो इसके लिए आप लोग सबसे पहले तो है कि आप लोग कहाँ से ज्वाइन हो और आपका प्राणायाम Meditation सीखने का पर्पस क्या है। अ, सब लोग खुद को म्यूट रखिए। शर्मा जी, आपका इधर से म्यूट नहीं कर पा रहे हैं हम। तो सबसे पहले आप लोग अपना शॉर्ट में डिस-, अ, सब अपने आपका इंट्रोडक्शन देंगे। और दूसरी चीज कि आप लोगों को सिर्फ कैसे आपका नाम, आप कहाँ से हो और आप योग, अ, प्राणायाम Meditation क्यों सीखना चाहते हो, आपका पर्पस क्या है, ये छोटा सा इंट्रोडक्शन सबको देना है। तो एक एक करके आप लोग, अ, अपना माइक अनम्यूट करके इंट्रोडक्शन दे सकते हो। कौन देगा सबसे पहले? वीरेंद्र जी, आप स्टार्ट करोगे?
जी जी नमस्ते मैम।
हाँ,
अ, मेरा नाम बीरेन्द्र सिंह है और मैं उत्तराखंड से हूँ। अ, मुझे अ, ये जो Meditation और प्राणा प्राणायाम सीखने के लिए अ, मैं इसलिए ज्वाइन करा हूँ कि मैं अभी वाई सी बी फोर का एग्ज़ाम की तैयारी कर रहा हूँ, तो उसमें कुछ है इसका तो मुझे सीखना था। अ, इसी वजह से मैंने ज्वाइन किया है इसको।
Very good. Next Shubhaga ji, Hariom. आपका आवाज नहीं आ रहा है।
हाँ।
अभी अब नमस्ते मैम।
हाँ बोलिए।
हाँ मैं मुंबई से हूँ और अ, मैंने योगा का कोर्स किया है, नेचुरोपैथ भी किया है। मेरे को Meditation और अ, Pranayama में अ, क्या आप और अच्छा कुछ एक्स्ट्रा सीखना था, इसके लिए मैंने ये कोर्स ज्वाइन किया।
Very good. Next Riya ji.
Hariom ma'am.
Hariom.
मैं रिया श्यामदासानी उल्हासनगर से हूँ। मैं सर्टिफाइड योगा टीचर हूँ, योगा सिखाती हूँ। तो मुझे Pranayama और Meditation डिटेल में सीखना है, जैसे मैं औरों को भी अच्छे से Pranayama करवा करवा पाऊँ। इसके लिए मैं सीख रही हूँ Meditation और Pranayama.
बहुत अच्छे। नेक्स्ट सागर जी।
हरिओम मैम।
हरिओम।
अ, Pranayama और Meditation सीखने का मेरा ये कारण है कि मतलब किसी को प्रॉब्लम्स रहती है, मतलब शारीरिक दूसरी चीजों की, जैसे कि वो हर हर कोई योग नहीं कर पाता है। तो अ, मेरा इसके पीछे सीखने का कारण ये है कि मतलब Pranayama और Meditation ये ऐसी चीज है जो कि हर कोई कर सकता है, और मैं इसीलिए ये करना सीखना चाहता हूँ और दूसरों को सिखाना चाहता हूँ। ये मेन इंटेंशन है मेरा।
आपका नाम और आपका, आप कहाँ से हो?
मैं सागर अ, हैदराबाद से हूँ।
वेरी गुड, और बहुत ही अच्छा आपका पर्पज है योग, अ, Pranayama Meditation सीखने का। नेक्स्ट सोनल जी।
मैम नमस्ते मैम।
हाँ माल हाँ मालिनी जी, आप आपका इंट्रोडक्शन दीजिए। हरिओम।
मालिनी जी, मैं मुझे भूल गए आप?
हेलो।
नहीं, मैं नहीं भूली। आज इंट्रोडक्टरी सेशन है हमारा, सबको आप इंट्रोडक्शन दीजिए।
हाँ, नमस्ते मैम।
मालिनी जी है हमारे साथ, जिन्होंने एक बार Pranayama Meditation batch last batch किया हुआ है, लेकिन उनको इतना अच्छा लगता है कि उन्होंने फिर से ज्वाइन किया हुआ है <laughs> और हमारे साथ जुड़े हैं।
बहुत अच्छा लगा था, मतलब क्या बोलूं, जैसे अ, जिस हाँ मैं बोलती हूँ, अ, जिस दिन क्लास खत्म हुआ मुझे लगा क्या मतलब आपको तो बहुत सारे मैसेज मैंने फीडबैक दिया और फिर सर को बोला मुझे फिर से ज्वाइन करना है, आप मुझे प्लीज ज्वाइन करवा दीजिए।
नेक्स्ट। हाँ, दो कुछ दो वर्ड्स।
मुझे इतना अच्छा लगा, इतना पॉजिटिव पॉजिटिविटी मिली कि क्या बताऊं, फिर से मैं ज्वाइन हो गई इसलिए।
और ये चीज हर बैच में होती है, हर स्टूडेंट्स मुझे यही बात बोलते हैं कि हमारा क्लास इतनी जल्दी कैसे खत्म हो गया, हमें फिर से ज्वाइन करना है। मैं हर बार सबको बोलती हूँ आपके पास रिकॉर्डिंग्स है, आप रिकॉर्डिंग से प्रैक्टिस कर सकते हो और खुद और सीखो और दूसरों को सिखाओ। तो हर क्लास के हर स्टूडेंट्स को लास्ट डे ऐसे ही लगता है। तो नेक्स्ट कौन? सोनल जी आप बताइए।
हाँ नमस्ते मैम, मैं मुंबई से हूँ। वाईसीबी थ्री क्वालिफाइड टीचर हूँ, इंस्ट्रक्टर। मेरे को डिटेल्स में और जानना था प्राणायाम Meditation के लिए, because काफी सारी डिजीज इससे क्योर हो सकती हैं। तो जितना डिटेल में नहीं करा हुआ है चक्रास एंड ऑल, तो उसकी नॉलेज के लिए मैंने ज्वाइन करा है।
Very good. Nikshita जी, आपकी आवाज नहीं आ रही है।
हेलो। हाँ जी, आवाज आ रही है?
हाँ अभी आ रही है। हाँ,
ओके। एक्चुअली मैं टैरो कार्ड रीडर हूँ और मैंने मास्टर्स करी है योगा में, साइकोलॉजी में, टैरो में। मेरे को Meditation करना भी करवाना भी बहुत ज़्यादा पसंद है। मैं बहुत कोर्सेज करती रहती हूँ। तो मेरे को अभी तक भी बहुत ज़्यादा एक पकड़ जिसको बोलते हैं स्ट्रॉन्ग प्राणायाम पर नहीं है। तो उसके लिए डेप्थ में सीखने के लिए मैंने ये कोर्स किया है।
Very good. Rudra ji, Rudra Thakkar.
This is Payal Thakkar, uh, Rudra Thakkar की मॉम हूँ, उसके नाम से शायद साइन इन किया हुआ है।
हाँ, और सब लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि आप है ना उधर आपका नाम डाला करो तो समझ में आएगा।
हाँ, स- हाँ, एग्जैक्टली, हाँ एग्जैक्टली।
ओके, हाँ,
मैं एक अ, मैं बड़ौदा से हूँ और अ, एक साल से Meditation प्राणायाम वगैरह करते रहती हूँ और योगा भी लास्ट फोर फाइव ईयर से योगा भी it is a part of my life. तो अ, प्राणायाम और ये कोर्स करने का अ, इरादा यही है कि थोड़ा एडजस्टमेंट और अलाइनमेंट सीखना है खुद के लिए, खुद की फैमिली मेंबर्स के लिए, और अगर हो सके और अगर if I am blessed तो औरों के लिए भी कुछ कर सके तो that is good, that is why.
Very good. Next कौन कौन बाकी है? प्रीति जी। और किस किस का इंट्रोडक्शन बाकी है? मनन, आईफोन।
मैम, मैं ना, मैं ना आठ बजे, कब आठ बजे की मैं वेट कर रही थी, कब आठ बजेगी कब आठ बजेगी मैं वेट कर रही थी।
हाँ, वेरी गुड।
बहुत अच्छी बात है। <laughs> हाँ,
मैं मेरा नाम ममता जैन है, मैंने दिल्ली से ज्वाइन किया है। ये मेरे बेटे का नाम है एक्चुअली। मैंने कोर्सेज किए हैं योग में मोरारजी देसाई से भी, और वाईसीबी लेवल थ्री मैंने कंप्लीट किया हुआ है और मास्टर्स की हुई है ऋषिकेश से ही। और प्राणायाम Meditation मैं रेगुलर करती हूँ मैम, रेगुलर बेसिस पे, तो उसमें बहुत हीलिंग होती है, मुझे बहुत अच्छा लगता है करने में। और डिटेल में नॉलेज बढ़ाने के लिए और उसको आगे बेहतर बनाने के लिए मैंने ज्वाइन किया है ये कोर्स।
वेरी गुड, बहुत बहुत अच्छी बात है।
धन्यवाद।
और किसका बाकी है इंट्रोडक्शन? Samsung S M.
नमस्ते मैडम, मेरा नाम मनीषा है और मैं मुंबई से हूँ। और प्राणायाम करने का मेरा यही मोटिव है कि मैं खुद को काम रिलैक्स रख सकूँ और बहुत पीसफुल फील कर सकूँ, अपने आप में इम्प्रूवमेंट ला सकूँ। और ये जद्दो भरी लाइफ में एक बहुत अच्छा इंग्रेडिएंट का ये काम करता है। तो ये सबकी नीड है, चाहे वो स्टूडेंट हो, एल्डर हो, चाहे कोई भी हो, तो ये करना चाहिए सबके लिए। तो इसके लिए मुझे लगा जानना चाहिए, इम्प्रूव करना चाहिए इसको, खुद को इसमें डालना बहुत जरूरी है। अभी आज की सबसे बड़ी नीड है कि आप खुद को काम कैसे रख सकते हो।
Good. Samsung S M.
Hello.
हाँ
हाँ, जय श्री कृष्ण, वंदे मातरम। मैं मोरबी से हेतल कानाबार।
हाँ
अ, मोरबी से है, मैं मोरबी से हूँ, हेतल कानाबार।
हाँ,
हमारा शारदा अमृतम करके अ, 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 हमारी कंपनी है, है वो हेयर केयर और स्किन केयर प्रोडक्ट्स बनाती है। वो नेचुरोपैथी बेस्ड ही सब बनाती है, नेचुरल। और हमारा हेल्थ केयर सेंटर भी है यहाँ पे मोरबी पे, वहाँ पे हम सब ट्रीटमेंट देते हैं। तो लेडीज, it's for ladies, जो हेल्थ केयर सेंटर है वो लेडीज के लिए है। तो यहाँ पे हम ये सब अ, योग प्राणायाम अ, सिखाते हैं। और मुझे थोड़ा आपका कोर्स इंटरेस्टिंग लगा, so that's why I join you. Thank you.
बहुत अच्छा। और कौन बाकी है इंट्रोडक्शन देने के लिए?
मेरा बात
हाँ,
राधे राधे। और मेरा एक्चुअली Meditation क्लासेस इसलिए ज्वाइन किया कि मेरे को एक्चुअली इनर पीस और खुद को सेल्फ कंट्रोल करना सीखना है, इस वजह से।
ओके, आपका वीडियो ऑन करते तो सब लोग आपको जान पाते। कोई बात नहीं अगर आप नहीं कर पा रहे हैं। हाँ
नहीं कर सकते।
हाँ, हरिओम।
इसके पहले भी योगा किया था।
और हाँ, तो अभी हम लोग हमारा प्राणायाम Meditation सबका हमने आज इंट्रोडक्शन, जो इंट्रोडक्टरी सेशन में हमने सुना कि सबको प्राणायाम करने का नियर बाय देखा जाए तो सीखने के लिए क्या है कि सबको पता होता है कि प्राणायाम करना है, सांस लेते हैं, सांस छोड़ते हैं, कैसे लेफ्ट से लेते हैं, राइट से छोड़ते हैं, क्या करते हैं, सबको पता होता है। लेकिन प्रॉपर तरीके से कैसे करते हैं, जैसे हठ योग में कहा गया है क्या, प्राणायामेन युक्तेन सर्व रोग क्षयो भवेत्, अयुक्ताभ्यास योगेन सर्व रोग समुद्भवेत। मतलब अगर प्राणायाम किया जाए तो सारे रोगों का नाश होता है, लेकिन अगर वो गलत तरीके से किया जाए तो उसके हमारे शरीर पर विपरीत परिणाम भी हो सकते हैं। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल आप सब लोगों ने योग सीखा है तो आपको एक चीज पता है कि शीतली, शीतकारी, काकी प्राणायाम, ये सारी क्या है, ठंडी तासीर के प्राणायाम है। और जो है चंद्र भेदन उसमें आता है। दूसरा क्या है, सूर्य भेदन है या भस्त्रिका है, ये जो प्राणायाम है ये गर्म तासीर के हैं। तो अगर किसी के शरीर में पहले से ही बहुत ज्यादा हीट है और उनको हम हीट वाले करवा रहे हैं तो क्या होगा, अगर उनको एसिडिटी बहुत होती है और हमने उनको और ज्यादा गर्मी बढ़ाने वाले प्राणायाम करवा दिए तो उनको फायदा करेगा क्या, वो उनके लिए नुकसान दे सकता है, है ना। तो यही सारी चीजें हमें सीखनी है कि हमें किस प्रकार से प्राणायाम किसके लेने चाहिए। जैसे कि गर्मी के दिनों में हमें प्राणायाम जो शीत शीत प्रकृति वाले हैं वो प्रा, प्राणायाम हमें ज्यादा लेने होते हैं। फिर जैसे पूरी ऋतुचर्या के हिसाब से हमें अलग अलग प्राणायाम लेने होते हैं। बेसिक में क्या है, स्टार्टिंग में हमें जैसे बिगिनर्स है स्टूडेंट्स, तो हम डायरेक्ट उनको ऐसे नहीं कर सकते कि डायरेक्ट भस्त्रिका या डायरेक्ट उज्जाई ऐसे एडवांस में प्राणायाम दे दिए, वो लोग नहीं कर पाएँगे। तो बिगिनिंग प्राणायाम की पूर्व तैयारी से हमें सीखना चाहिए। मतलब कैसे कि प्राणायाम की पूर्व तैयारी में जैसे प्राणायाम के तीन टाइप्स होते हैं, जैसे दीर्घ श्वसन, जलद श्वसन, संत श्वसन, नॉर्मल ब्रीदिंग, डीप ब्रीदिंग और नेचुरल ब्रीदिंग। तो ये क्या है, बिगिनिंग से हमें कैसे करना है, ये सारी चीजें हैं। जो ट्वेल्व टाइप्स के भी प्राणायाम है वो हमने कैसे, हमारे जो उसमें सारे आते हैं, चंद्र भेदन, सूर्य भेदन है, उज्जाई है, अनुलोम विलोम है, नाड़ी शोधन है, तो ये सारे प्राणायाम उनके फायदे क्या है, ये सब हम देखेंगे। और क्या है, कई कई जो दो चार प्राणायाम कैसे हैं कि जो हम त्रिबंध के साथ भी करते हैं, जैसे नाड़ी शोधन है, सूर्य भेदन है, भ्रामरी, ये दो तीन प्राणायाम है जो हम लोग त्रिबंध युक्त भी करते हैं। मतलब क्या होता है, जब भी हम त्रिबंध के साथ उनको करते हैं, जैसे आप योग के बारे में आपको नॉलेज है तो आपको तीनों बंध पता होंगे। कौन बताएगा आप में से तीन बंध? वाईसीबी वाले लोग, तीन बंध कौन से हैं हमारे? जालंधर बंध,
उड़ियान बंद और मूल बंद मैम। और जो तीनों एक साथ लगाते हैं तो वो महाबंध हो जाता है।
हाँ, तो महाबंध या उसे त्रिबंध भी कहा जाता है। तो त्रिबंध युक्त कई जगहों पर उसे त्रिबंध युक्त प्राणायाम बोला जाता है, कई जगहों पर उसे महाबंध बोला जाता है। और जैसे देखो, हम लोग पूरे जैसे ऑनलाइन क्लास का फायदा एक है कि हम पूरे वर्ल्ड में से कहीं पर से भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो जितनी जगहों से हमने सीखा है, अलग अलग इंस्टीट्यूशन से हम लोग सीखते हैं। तो और योग का नॉलेज कैसे है, इतने बड़े जैसे समुंदर जैसे है, जितना भी नॉलेज लेंगे कम है, एक बूंद तक हमें सिर्फ उसका नॉलेज है। तो हम जैसे मैंने अलग जगह से सीखा है, आपने अलग जगह से सीखा है, तो जैसे आ, मैंने जैसे सीखा है उस आ, प्रकार से मैं आप लोगों को सिखाने वाली हूँ जो प्रॉपर वैदिक योग को पूरी तरह से रिलेट करता है। और दूसरी चीज है Meditation. तो Meditation में कैसे होता है, हमारे पास कैसे स्टूडेंट होते हैं, डायरेक्ट ऐसे नहीं होता कि वो बहुत हायर लेवल में होते हैं, तो हमें बिगिनिंग से उनसे प्रैक्टिस लेनी चाहिए। जैसे कैसे सांसों पर ध्यान लगाना है, फिर बॉक्स ब्रीदिंग है, ऐसे एंजाइटी रिलीफ है, ऐसे छोटे छोटे Meditation के टेक्निक से हमें शुरू करना है। और उसके बाद कैसे है चक्रास, जैसे चक्रास के चक्रास क्या होते हैं, तो हमारी जो स्पिरिचुअल एनाटॉमी है, जो एस्ट्रोलॉजी एस्ट्रोलॉजिकल हमारी बॉडी है, शरीर है, जो उस पर काम करता है, जो सातों चक्र जो है हमारे शरीर के, तो उन उनका रिगार्डिंग Meditation कैसे करवाना है हमें, बिगिनिंग लेवल पर कैसे करवाना है, फिर एडवांस में कैसे करना है। और ऐसे देखा जाए तो सेवन चक्रास हम बोलते हैं, लेकिन पूरे total one one four one hundred and fourteen chakras होते हैं हमारे पूरे शरीर में। उसमें से सिर्फ मेन हम सात चक्रों पर ध्यान लगाते हैं और उनसे सारे चक्रास और सारी नाड़ियां सारी कनेक्टेड होता है। और क्या है, जब भी हम मेडिटेट करते हैं तो योगिक तरीके से जितने Meditation है ज्यादा से ज्यादा हम उन पर फोकस करेंगे। जैसे कि कैसे है पंचकोश, पंचकोश को जागृत करने के लिए जिन लोगों ने देखो योगा थेरेपी किया हुआ है, जिनको योगोपचार का पता है, तो क्या किया जाता है योगोपचार में, हमारे पंचकोश कोशात्मक जो है हमारा पूरा शरीर, उस पर काम किया जाता है। जैसे मेडिकल साइंस में क्या करते हैं, सिर्फ टैबलेट देकर हील किया जाता है, लेकिन हमारे योग शास्त्र में और योग शास्त्र और आयुर्वेद रिलेट करता है, तो आयुर्वेद शास्त्र में भी मन पर भी काम किया जाता है। तो जैसे कैसे होते हैं पंचकोश में, अन्नमय कोश, प्राणमय कोश, मनोमय कोश, विज्ञानमय कोश, आनंदमय कोश। तो हर एक कोश को जागृत करने के लिए हम मेडिटेट भी कर सकते हैं। जैसे कि ऐसे देखा जाए तो थेरेपी के हिसाब से क्या किया जाता है, अन्नमय कोश के लिए आसन आज करवाए जाते हैं, शुद्धि क्रिया करवाई जाती है। प्राणमय कोश के लिए प्राणायाम बंध, करवाए जाते हैं। और मनोमय कोश के लिए धारणा ध्यान करवाया जाता है, त्राटक करवाया जाता है। तो ये सारी चीजें हैं यो, यो और हम Meditation के हिसाब से पंचकोश को कैसे जागृत करेंगे, कौन से चक्रों पर ध्यान लगाकर कैसे हम करेंगे पंचकोश जागृत, वो भी हम सीखेंगे। ऐसे Meditation के अलग अलग बहुत सारे, जैसे हमारा सबकॉन्शियस माइंड, सबको पता है हमारा चेतन मन और अवचेतन मन होता है। तो सारी जो हमारा सबकॉन्शियस माइंड जो है वो हमारे पूरे शरीर को 90 टू 80 परसेंट चलाता है। सो पूरा 24 घंटे वो जागृत होता है, क्या है क्या नहीं। और उसमें है कि बचपन से लेकर अब तक हम सिर्फ अच्छी चीजें नहीं सीखते, कई निगेटिव पैटर्न्स भी हम में बनते हैं। जैसे कि अगर हमें ऐसे एक कोई पर्सन है, वो है अच्छा, लेकिन फर्स्ट इम्पैक्ट हमारे ऊपर उसका गुस्सा करते समय या कुछ भी पड़ गया, तो हमारे मन में, हमारा सबकॉन्शियस माइंड में क्या फिट हो जाता है उस पर्सन के बारे में वो चीजें, तो वो निगेटिव पैटर्न है। या दूसरा कुछ भी कि चाय पीना हमें पता है, और हमारे हमें योग में तो यही सिखाते हैं कि चाय नहीं पीनी है, है ना, हम भी सिखाते हैं हमारे स्टूडेंट्स को। लेकिन आ, हमने बचपन से देखा है सबको कि अरे चाय सुबह सुबह जब भी उठेंगे चाय पियेंगे तो फ्रेश फील हो जाता है। किसी किसी को तो चाय पिए पिए बिना पेट भी नहीं साफ होता है, ऐसे कई चीजें हैं। तो ये क्या है, उनके सबकॉन्शियस माइंड में वो चीज चली गई है, पता है कि वो आदत अच्छी नहीं है। तो ये जो बुरी आदतें हैं बचपन से लेकर, जो कुछ एडिक्शंस है या निगेटिव जो सारी चीजें हैं, गुस्सा है, स्ट्रेस है, पता है गुस्सा करना अच्छी बात नहीं है, फिर भी हम नहीं छोड़ पाते। और क्या बोलते हैं, क्या करें, मुझे पता है कि गुस्सा नहीं करना चाहिए, लेकिन मुझे गुस्सा ही आ जाता है। तो ये सारी चीजों को कैसे छोड़ेंगे, सबकॉन्शियस माइंड को हम प्रोग्राम्ड कैसे करेंगे, कैसे उसको पॉजिटिव वे से हम चेंज करेंगे, वो हम देखेंगे। फिर क्या है, योग निद्रा। योग निद्रा जो है वो भी हमारे सुप्त मन पर कैसे काम करती है, कैसे उसके स्टेप बाय स्टेप हम योग निद्रा करवाते हैं, वो Meditation हम देखेंगे। Meditation में आपको दिया गया है कि फिफ्टीन टाइप्स ऑफ और ऐसे, लेकिन फिफ्टीन से कई ज्यादा Meditation आप लोग सीखोगे। जैसे नादानुसंधान योग में है, जिन लोगों ने देखो मास्टर्स किया है, जैसे मैंने भी मास्टर्स किया हुआ है योग में मेरा, और मैंने मेरा इंट्रोडक्शन ही नहीं दिया आप लोगों को। तो क्या है कि आ, मेरा इंट्रोडक्शन ज्यादा मैं नहीं दूंगी, लेकिन यही बताऊंगी कि मैं योग योग से जितनी भी सारी नई नई चीजें हैं मैं सीखती हूँ। जैसे मैंने योगा थेरेपी भी किया है, मेरे two hundred hours, three hundred hours, five hundred hours जो कोर्सेस है वो योगा अलायंस के मैंने किए हैं। Certified government certified yoga teacher भी हूँ। मैंने योग में मास्टर्स किया हुआ है, और ऐसे मेरा मास्टर्स कंप्यूटर साइंस में भी मैंने किया हुआ है, IT field से भी मैं हूँ। और मुझे सीखना बहुत पसंद है, मैं बहुत सीखती हूँ, पढ़ती हूँ, रीडिंग राइटिंग मुझे बहुत पसंद है। तो वैसे ही योग के बारे में जितनी बुक्स मुझे मिलती है मैं पढ़ती रहती हूँ। दूसरा है कि मैं रेकी क्रिस्टल एंजल्स थर्ड आई एक्टिवेशन, सब चीजों में मैंने मास्टर्स किया हुआ है, उसकी प्रैक्टिस करती हूँ। और योग में मुझे सबसे ज्यादा प्राणायाम Meditation बहुत पसंद है, तो मैं चाहती हूँ कि दूसरे लोगों तक भी वो अवेयरनेस मैं ला पाऊँ। ओके, और अभी दूसरा क्या है हमारा, योग निद्रा का हो गया दूसरा। और एक क्या है, जैसे आप में से किसी एक ने बताया कि जो कोई लोग होते हैं ऐसे कि वो लोग आसन नहीं कर पाते, उनमें कोई ऐसे मतलब किसी को नीज में इतना पेन होता है या किसी को स्पाइन में दर्द होता है, तो वो लोग आसन नहीं कर पाते। लेकिन हम अलाइनमेंट एंड एडजस्टमेंट से उनसे प्राणायाम भी करवा सकते हैं। Meditation कर के माध्यम से हम क्या कर सकते हैं, अगर कोई सीवियर बीमारी है और वो रिस्पॉन्ड नहीं कर रहे हैं ठीक से, अगर शुगर है और वो बहुत ज्यादा डर गए हैं, तो शुगर के कारण उन लोगों को उन जो भी टैबलेट्स है वो भी असर नहीं कर रही है, तो हम क्या योग निद्रा के माध्यम से, Meditation से, सबकॉन्शियस माइंड की प्रोग्रामिंग से, पॉजिटिव अफर्मेशन से उनको हील कर सकते हैं। और दूसरा प्राणायाम जो उनके लिए अच्छे हैं वो प्राणायाम, प्राणायाम करने से क्या होता है, प्राणों पर, सांसों पर जैसे कंट्रोल आता है तो हमारे मन पर भी धीरे धीरे कंट्रोल आना शुरू हो जाता है। और दूसरी बात है कि उन लोगों को और जैसे हस्त मुद्राएँ, हस्त मुद्राएँ हम हर किसी डिसीज के रिगार्डिंग ऋषि मुनियों ने रिसर्च, हमारे ऋषि मुनि जो है वो भी साइंटिस्ट ही थे, उन्होंने रिसर्च करके ये मुद्राएँ बनाई हुई है। तो कैसे हमारे हाथों में, हमारे हाथों की उंगलियाँ पंचतत्वों का प्रतिनिधित्व करती है, उनके जो कॉम्बिनेशन है उनके हिसाब से हम कैसे वात पित्त कफ है या कोई भी डिसीज है तो उसको बैलेंस करने के लिए हम हस्त मुद्राएँ कैसे बता सकते हैं हमारे स्टूडेंट्स को, या हम खुद प्रैक्टिस कर सकते हैं, वो हम सीखेंगे। उसके साथ है कि जैसे स्ट्रेस मैनेजमेंट, आजकल इतना ज्यादा स्ट्रेस बढ़ गया है, छोटे बच्चों को भी सुनो, जैसे एग्जाम आ जाती है क्या बोलते हैं, अरे बाप रे मुझे बहुत टेंशन हो रहा है, मुझे टेंशन आ रहा है एग्जाम का, छोटे से लेकर बड़ों तक सबको। तो स्ट्रेस मैनेजमेंट को हमें स्ट्रेस को लेवल को कैसे कंट्रोल करना चाहिए यम नियम के अभ्यास से। जैसे हम सबको पता है, जो सब मैंने अभी इंट्रोडक्शन में देखा, सब लोगों ने योग सीखा हुआ है, कोई भी ऐसे बिगिनर्स नहीं है, तो सबको एक चीज तो पता है कि योग में इम्पोर्टेंट क्या है, अष्टांग योग। पतंजलि महामुनि उन्होंने हमें क्या बताया है, अष्टांग योग। तो वो भी हम एक सीखेंगे कि अष्टांग योग को कैसे हम फॉलो हमें करना चाहिए। जैसे यम नियम आसन प्राणायाम प्रत्याहार धारणा ध्यान समाधि। तो यम में क्या आता है, अहिंसा सत्य अस्तेय ब्रह्मचर्य अपरिग्रह। तो अहिंसा मतलब क्या है, सत्य क्या है, अरे ये सारी चीजें तो हम जब सीखेंगे और हम खुद फॉलो करेंगे तो हमारे स्टूडेंट्स तक भी हम अच्छे से पहुंचाएँगे।
तो ये सारी चीजें हैं कि इन चीजों को हम पूरी सीखेंगे। जो योगिक जो सारी चीजें हैं, जैसे बंध है, बंध लगाया जाता है, और जैसे प्राणायाम के रिगार्डिंग है, अगर सही से किया तो फायदा देता है, अगर गलत किया गया तो नुकसान पहुंचाएगा। वैसे ही क्या होता है कि बंध, बंध के बारे में पता है, फॉर एग्जाम्पल क्या है, उड़ियान बंध, हमें पता है उड़ियान बंध से कौन हमारा मेटाबॉलिज्म इंक्रीज होगा, कॉन्स्टिपेशन कम होगा, सब पता है। लेकिन अगर गलत तरीके से लगाया तो क्या होगा, उससे फायदा नहीं करेगा, उल्टा कॉन्स्टिपेशन की समस्या और बढ़ जाएगी। ये सारी चीजों पर हम अच्छे से बंध कैसे लगाना है प्रैक्टिस के साथ हम वो सीखेंगे। दूसरा है, हमारा शरीर में पंच प्राण होते हैं, सबको पता है हमारे पंच प्राण, शरीर में पंच प्राण होते हैं, पंच प्राणों के प्रॉपर स्थान है, अपान, समान, उदान, व्यान, ज्ञान, सारे। तो पंचवायु है, तो पंचवायु है तो उसकी एनर्जी को मतलब जो सारे हमारे ऑर्गन से रिलेट करते हैं, जैसे अपान वायु का क्या है, नेवल रीजन से लेकर नीचे पैरों तक का पार्ट अपान वायु का स्थान है, वहां के सारे जो ऑर्गन्स है, उत्सर्जन का काम भी अपान वायु करता है। तो पूरे पांचों जो वायु है वो हमारे पूरे शरीर को, और पांचों वायु सबको पता है वो मेन है, काम करते हैं। उसके साथ उपप्राण भी है हमारे, कूर्म, कृकल, देवदत्त, नाग, धनंजय, तो उनकी क्या काम है, वो हमारे शरीर में कैसे काम करते हैं, जैसे हम पलके झपकाते हैं या हम दूसरे जो भी सारे जो मूवमेंट्स होते हैं, ये सारे वायु है। हमें सिर्फ क्या पता है, हमारे शरीर में हम ऑक्सीजन लेते हैं, ऑक्सीजन कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं, या ऐसे। तो ये थोड़ी चीजें हम अगर हमें पता होगी और हम प्रैक्टिस करेंगे तो और इफेक्टिवली हम हमारी फैमिली में, हमारे स्टूडेंट्स तक हम पहुंचा सकते हैं। तो ऐसे बहुत सारी, ये थोड़ा सा बेसिक में आपको बताया है, और बहुत ज्यादा जैसे श्वसन में है, रैबिट ब्रीदिंग है, श्वा, श्वान ब्रीदिंग है, डॉग ब्रीदिंग है, ऐसे ब्रीदिंग की एडवांस टेक्निक्स है, वो हम सीखेंगे। दूसरा है कि जैसे जिन लोगों ने योग में मास्टर्स किया है उन लोगों को पता होगा, और वाईसीबी वालों को भी सुना होगा उन्होंने नादानुसंधान, या उपनिषदों में भी आपने जिक्र सुना होगा नादानुसंधान Meditation. तो वो उपनिषदों में अलग अलग उपनिषद में अलग अलग तरीके से है। तो कैसे अकार, उकार और मकार के साथ जब हम नादानुसंधान करते हैं तो उसके साथ हम मुद्रा कैसे लगाते हैं, कौन से जैसे अकार गुंजन कर रहे हैं तो कहाँ पर हम ध्यान लगाएंगे, कैसे करेंगे प्रॉपर, पूरे शरीर को हील कैसे करेंगे। जैसे है कि बोला आ, हम हमने देखा कि कोई कोई आसन आसनों के माध्यम से शरीर को स्वस्थ नहीं कर सकता या आसन नहीं कर सकते, तो ऐसे नादानुसंधान के माध्यम से जो अकार उकार मकार हम करते हैं। दूसरा है श्वसन है, जैसे क्या है abdominal breathing, thoracic breathing, clavicular breathing, वो मुद्राओं के साथ हम लेते हैं, फिर उसको साथ में कॉम्बिनेशन के साथ हम करते हैं। ऐसे अलग अलग बहुत सारी टेक्निक्स हम सीखेंगे, और जो कोर्स का कंटेंट है उससे ज्यादा भी चीजें हम सीखने की कोशिश करेंगे। तो आ, इतना ही मैं बताना चाहूंगी। और दूसरा क्या है कि आप लोगों से हमारी क्लास में हम आज एक चीज सब लोग साथ में मिलकर ये करेंगे कि एक चीज है सबसे इम्पोर्टेंट कि बीच बीच में कोई भी अनम्यूट करके क्वेश्चन आंसर ऐसे क्वेश्चन नहीं पूछेगा। पूरा टॉपिक खत्म हो गया उसके बाद प्रैक्टिकल करेंगे, प्रैक्टिस करेंगे। जैसे कि पहले आपको एक्सप्लेन किया जाएगा, थ्योरी से बताया जाएगा, फिर मैं करके दिखाऊंगी प्रैक्टिकली आपको प्राणायाम या कुछ भी। उसके बाद फिर आप प्रैक्टिस करोगे और जब आपको कोई क्वेरी बचेगी तो मैं पूछती हूँ होने के बाद, तब आप लोगों को बोलना है। क्योंकि क्या होता है बीच में ब्रेक डाल दिया ना तो बाकी लोगों को भी वो डिस्ट्रैक्ट हो जाता है और सबका समय। और दूसरा क्या है, आगे की जो सारा फ्लो होता है वो थोड़ा सा, और कई बार क्या होता है आप जो क्वेश्चन पूछते हो उसका आंसर आगे आने वाला होता है, ऐसे हो जाता है। तो ये चीज है कि बीच में कोई भी माइक बीच बीच में ऑन नहीं करेगा, अनम्यूट नहीं करेगा, और सब लोग वीडियो ऑन रखोगे। और प्राणायाम Meditation की बैच है तो कैसे बैठना है हमें, अच्छे से एक जगह, अच्छे से एक जगह चुनो अपने घर में कि जहां पर आप एक घंटा शांति से बैठकर सुन पाओ। हमने मन शांति के लिए, खुद की स्पिरिचुअल ग्रोथ हो या योगिक ग्रोथ हो, इसलिए हम क्लास कर रहे हैं। तो ये एक घंटा सिर्फ एक महीने की बात है, एक घंटा निकालोगे और जो नीचे बैठ पाएंगे अच्छे से, पीछे ऐसे योगा मैट डालकर प्रॉपर नीचे बैठ पाएंगे वो लोग नीचे बैठो। जिन लोगों को नीज में पेन है, कुछ भी दर्द है, वही लोग ऊपर बैठो चेयर पर। ओके, ये चीज है। और दूसरा, रोज सबको वीडियो ऑन रखने हैं। जब हम वीडियो ऑन रखते हैं तो हम अलर्टली सुनते हैं, प्रैक्टिस करते हैं। तो वीडियो सबको ऑन रखने हैं। और आपको नोट्स में देने वाली हूँ तो कोई ऐसे करेगा नहीं हिंदी ही चाहिए इंग्लिश ही चाहिए, सारा चीजें हिंदी में मिलेगी, लेकिन कुछ कुछ ऐसे एक्स्ट्रा होता है कि जो सिर्फ इंग्लिश में ही अवेलेबल है या हिंदी में ही है। तो ऐसे आप लोग मतलब जो दिया जाएगा आपको मैं ट्राई करूंगी सब दूंगी। जैसे मालिनी जी ने देखा है मैं जितना दे पाती हूँ मैं सारे नोट्स आप लोगों को शेयर करती हूँ, लेकिन कई सारी चीजें जो आउट ऑफ सिलेबस में सिखा देती हूँ या जो जिसके नोट्स नहीं है, तो वो आप लोग एक अच्छे से नोटबुक बनाओ और day one, day two, day three के हिसाब से अच्छे से उसमें लिख के रखा करो, क्या सिर्फ क्या सीखा उस दिन क्या नहीं। और मैं बताती भी हूँ कई बार कि आप लोग ये लिख लो। ओके, तो उस बार आप लोग रनिंग नोट्स निकाला करो। ये किस लिए है कि बाद में कोर्स खत्म आपके पास परमानेंट रिकॉर्डिंग रहेंगे, लेकिन बुक से आप जल्दी से उसको रिवाइज कर पाते हो। और अगर कोई चीज है जो आपको याद नहीं रह रही है, जैसे कि कैसे कि हम श्वसन में क्या बोलते हैं, ऐसे हम नहीं बोलते कि सांस लेंगे सांस छोड़ेंगे, हम क्या बोलते हैं पूरक मतलब इनहेल, रेचक मतलब एक्सहेल। दूसरा क्या है अंतः कुंभक बाह्य कुंभक। तो स्टार्टिंग स्टार्टिंग में हम ये चीजें भी भूल जाते हैं कि अंतः कुंभक क्या है बाह्य कुंभक क्या है।
आइडियल रेशो क्या है श्वसन का। तो इसके लिए आप लोग एक अच्छे से नोटबुक लगाओ और थोड़ा थोड़ा लिखा करो, रोज अपने रनिंग नोट्स बनाओ। ओके फाइन, किसी को कोई क्वेरी है? तो कल से हम हमारा सेशन स्टार्ट करेंगे। और एक है कि हमारा सेशन डिसिप्लिन से प्रॉपर टाइम से ही स्टार्ट होता है, आठ बजे, और नाइन बजे ही खत्म होता है। लेकिन ऐसे है कि मेरा seven to eight seven to eight भी मेरा एक टीटीसी बैच रहता है, तो शायद इस बार एट फाइव हो सकता है, बीच में फाइव मिनट्स का ब्रेक अगर लगे तो मैं वैसे ग्रुप पे डाल दिया करूंगी आप लोगों को, तो आप लोग देखा देखना कि एट ओ क्लॉक डाला है या एट एट फाइव डाला है। ओके, और जैसे एक चीज क्या है, अभी एक महीने के लिए एक और डिसिप्लिन बनाओ। जैसे हठ योग में बताया गया है, जैसे प्राणायाम करते हैं ना, तो प्राणायाम के बारे में वर्णन में ये चीजें दी गई है कि कुटी कैसे होनी चाहिए, ये सारा तो पुराने जमाने का हो गया, लेकिन उसमें आहार के बारे में भी बताया गया है कि सात्विक आहार लेना चाहिए, जिसमें दूध ज्यादा, दूध वाले जो सारे पदार्थ है या ये सारी चीजों को लेना चाहिए, सात्विक आहार। तो आप लोग ट्राई करो कि आप लोग भी सात्विक आहार लो, सात्विक भोजन लो और फिक्स टाइम रखो। ओके, हरिओम। क्या मेरी आवाज आ रही है आप तक? तो लास्ट का हम तीन बार ओमकार चैंटिंग लेंगे।